मॉड्यूल ABDM के प्रमुख घटक में आपका स्वागत है। इस मॉड्यूल में आप ABDM के शेष प्रमुख घटकों के बारे में जानेंगे। इस मॉड्यूल के अंत में आप सक्षम होंगे health information exchange consent manager HIECM को समझने में, यूनिफाइड हेल्थ इंटरफेस UHI को समझने में, ABDM digital health partner ecosystem के महत्व को समझने में। आइए शुरू करें। कंसेंट मैनेजर एक मरीज के हेल्थ रिकॉर्ड को डॉक्टरों और चिकित्सा सुविधाओं के साथ सुरक्षित तरीके से जोड़ने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। कंसेंट मैनेजर को ABHA अकाउंट से जुड़ने के लिए आरोग्य सेतु जैसे किसी भी ABDM-सक्षम सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन पर काम करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। जब राहुल स्वास्थ्य सुविधा में अपना हेल्थ रिकॉर्ड शेयर करने के लिए आरोग्य सेतु का उपयोग करता है तो कंसेंट मैनेजर उसे सत्यापन यानी वेरिफिकेशन के लिए एक ओटीपी भेजेगा। हेल्थ इंफॉर्मेशन प्रोवाइडर HIP से रिकॉर्ड प्राप्त करेगा और उन्हें हेल्थ इंफॉर्मेशन यूजर HIU को दिखाएगा। इससे सुनिश्चित होता है कि हेल्थ रिकॉर्ड सुरक्षित रूप से शेयर किया गया है। राहुल ABHA से लिंक्ड अपने प्रत्येक हेल्थ रिकॉर्ड के लिए सुविधा और पहुँच प्रदान करने की अवधि निर्धारित कर सकता है। वह किसी भी समय अपनी सहमति रद्द करके अपने किसी भी हेल्थ रिकॉर्ड तक पहुँच को हटा सकता है। आप सोच रहे होंगे कि HIP और HIU कौन है। आइए इसे समझते हैं। बुखार के लिए डॉक्टर राशिद से परामर्श लेने के बाद राहुल ने एबीसी लैब्स में अपना टेस्ट करवाया। एबीसी लैब्स प्रिस्क्रिप्शन का अनुरोध करती है, जिसे राहुल आरोग्य सेतु ऐप पर अप्रूव करके शेयर करता है। एक बार परीक्षण हो जाने के बाद डॉक्टर राशिद अपने हॉस्पिटल मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम के माध्यम से एबीसी लैब्स की रिपोर्ट के लिए राहुल को अनुरोध भेजता है, जिसे राहुल स्वीकार करता है। इस मामले में डॉक्टर राशिद अपने प्रिस्क्रिप्शन के हेल्थ इंफॉर्मेशन प्रोवाइडर या HIP और लैब रिपोर्ट के लिए हेल्थ इंफॉर्मेशन यूजर या HIU हैं, क्योंकि वे प्रिस्क्रिप्शन के निर्माता और रिपोर्ट के उपयोगकर्ता हैं। आइए अब ABDM के अंतिम प्रमुख घटक यूनिफाइड हेल्थ इंटरफेस UHI के बारे में जानें। UHI इंटरऑपरेबिलिटी के लिए एक नेटवर्क है जो विभिन्न एप्लीकेशनों को परस्पर क्रिया करने और सूचना का एक्सचेंज करने की सुविधा देता है। आइए इसे एक उदाहरण से समझते हैं। राहुल अपनी मां के दर्द भरे घुटने की जाँच करवाना चाहता है। वह पाता है कि जिस विशेषज्ञ डॉक्टर से वह नियमित रूप से मिलता है, वह दो दिनों तक उपलब्ध नहीं है।
इसलिए वह अपनी सुविधा अनुसार अपॉइंटमेंट बुक करने और लंबे समय तक प्रतीक्षा करने से बचने के लिए आमतौर पर उपयोग किए जाने वाले स्वास्थ्य ऐप में ब्राउज करता है। उसे एक ऐप के माध्यम से एक दूसरा विशेषज्ञ और सत्यापित डॉक्टर मिल जाता है, लेकिन डॉक्टर का क्लिनिक उसके घर से बहुत दूर है। फिर वह एक और ऐप में पड़ताल करता है जो डॉक्टर की तत्काल उपलब्धता दिखाता है, लेकिन परामर्श शुल्क बहुत अधिक पाता है। राहुल को दो अलग अलग ऐप में दो अलग अलग स्थितियों का अनुभव होता है। साथ ही अपनी सुविधा और बजट के अनुसार उपलब्ध सत्यापित डॉक्टर खोजने के लिए उसे दो ऐप्स के बीच स्विच करना पड़ता है। वह तब UHI सक्षम हेल्थ ऐप का उपयोग करता है। वह एक ऐप से दूसरे ऐप पर जाने के बजाय एक ही ऐप में उल्लेखित परामर्श शुल्क के साथ विभिन्न एप्लीकेशन से विशिष्ट और सत्यापित डॉक्टरों की एक लंबी सूची तक आसानी से पहुँच प्राप्त करता है। इस प्रकार डॉक्टर और मरीज़ को एक दूसरे से बात करने में सक्षम होने के लिए एक ही एप्लीकेशन का उपयोग करने की आवश्यकता नहीं होती है। UHI सक्षम ऐप का उपयोग करके अब वह एक ही ऐप के माध्यम से समय, स्थान और फ़ीस की सुविधा के अनुसार अपनी माँ का ऑनलाइन अपॉइंटमेंट बुक कर सकता है। जैसा कि यूपीआई में पेटीएम या गूगल पे जैसे किसी भी एक ऐप से वित्तीय लेन देन करने की सुविधा मिलती है। UHI भी मरीजों को किसी एक ऐप के माध्यम से डॉक्टर से अपॉइंटमेंट बुक करने की सुविधा देता है। डॉक्टरों के लिए UHI के कुछ लाभों की सूची यहाँ दी गई है। विभिन्न स्वास्थ्य ऐप्स पर पंजीकरण की आवश्यकता नहीं होगी और यह अधिक खोजों में उपलब्ध होगा। अधिक दृश्यता, खोज और प्रामाणिकता व्यवसाय करने में आसानी का समर्थन करेगी। संक्षेप में यूनिफाइड हेल्थ इंटरफेस UHI interoperability सुनिश्चित करेगा और सुलभ स्वास्थ्य सेवा प्रदान करेगा। आइए अब ABDM digital health ecosystem partners को समझते हैं, जिसमें विभिन्न हेल्थ केयर सॉफ्टवेयर अथवा एप्लीकेशन प्रदाता शामिल हैं। लेकिन इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आइए एक प्रश्न पूछें। क्या आप गूगल एंड्रॉयड प्लेटफॉर्म की उच्च सफलता दर के पीछे का कारण जानते हैं? इसका उत्तर इस पर बनाए गए हज़ारों मोबाइल सॉफ्टवेयर उत्पाद हैं। आज की डिजिटल दुनिया में किसी भी डिजिटल प्लेटफॉर्म का मूल्य प्लेटफॉर्म का उपयोग करने वाले एप्लीकेशनों की संख्या पर बहुत अधिक निर्भर करता है। भारत में यूपीआई भुगतान गेटवे की सफलता काफ़ी हद तक वित्त और ई कॉमर्स एप्लीकेशनों की संख्या के कारण है, जो यूपीआई भुगतान गेटवे के साथ एकीकृत है।
इसी तरह ABDM के लिए सैकड़ों हेल्थ केयर सॉफ्टवेयर एप्लीकेशनों को ABDM के साथ एकीकृत किया जा रहा है और ABDM डिजिटल हेल्थ इकोसिस्टम में शामिल किया जा रहा है। एक बार हेल्थ केयर एप्लीकेशन ABDM सक्षम हो जाने के बाद, यह अन्य ABDM सक्षम एप्लीकेशनों के साथ सूचनाओं का एक्सचेंज कर सकता है। उदाहरण के लिए ABDM सक्षम लैब मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम LMIS मरीज की सहमति से अस्पताल के ABDM सक्षम हेल्थ मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम HMIS को मरीज का डेटा शेयर कर सकती है। जैसा कि आप कल्पना कर सकते हैं, जब सैकड़ों एप्लीकेशन ABDM का उपयोग करके एक दूसरे से सहज तरीके से जुड़ते हैं, तो इसका परिणाम स्वास्थ्य देखभाल में सभी के लिए पर्याप्त सरलीकरण और लाभ होता है, जैसा कि हमने आधार और यूपीआई में देखा है। संक्षेप में हम देख सकते हैं कि एक मरीज का ABHA और एक डॉक्टर की एचपीआईडी, कंसेंट मैनेजर और UHI एक साथ मिलकर डिजिटल हेल्थ इकोसिस्टम पार्टनर्स के साथ स्वास्थ्य सेवा को पूरी तरह से बदल सकता है। आइए हम इस मॉड्यूल का एक सारांश देखें। कंसेंट मैनेजर व्यक्तियों को यह नियंत्रित करने में सक्षम बनाता है कि उनके हेल्थ रिकॉर्ड तक किसकी पहुंच हो सकती है। UHI व्यक्तियों को स्वास्थ्य सेवाओं तक पहुंचने और अपॉइंटमेंट बुक करने में मदद करता है। ABDM सक्षम सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन स्वास्थ्य जानकारी के निर्बाध एक्सचेंज में मदद करता है। ABDM के बारे में अधिक जानकारी के लिए ABDM वेबसाइट देखें और हमारे सोशल मीडिया हैंडल पर हमें फॉलो करें।